अस्सलाम वालेकुम। तो चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन आंसर करेंगे आप लोगों के चैप्टर नंबर 18 का, जिसका नाम है indiagate। ठीक है, इस indiagate नाम के चैप्टर के मुसन्निफ़ यानी कि राइटर कौन है? jagannathajad। इसको याद रखना है। और इस चैप्टर को मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में आप लोग जाकर इस चैप्टर को वहाँ से पढ़ सकते हैं। इस वीडियो में सिर्फ क्वेश्चन आंसर होगा, जितना भी क्वेश्चन इस चैप्टर से रिलेटेड आप लोगों के बुक में दिया गया है उन सभी क्वेश्चन आंसर को हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो चलिए ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। चलिए, हाँ, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, आप लोगों का सवाल स्टार्ट होता है मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न से। सबसे पहला सवाल है, jagannathajad कब पैदा हुए, यानी कि jagannathajad का डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर पूछ रहा है कि जगन्नाथ, jagannathajad जो है वो किस तारीख को पैदा हुए। तो देखिए जवाब लिखा है, jagannathajad की पैदाइश 1918 ईस्वी में हुई है। ठीक है, दूसरा सवाल है, jagannathajad के वालिद का नाम क्या है, यानी कि jagannathajad के पिताजी का क्या नाम है, तो वह है तलूक चंद महरूम। ठीक है, तो ये हो गया जवाब। तीसरा सवाल है, indiagate कहाँ है? ठीक है, तो indiagate दिल्ली में वाक़ है। चार नंबर सवाल है, indiagate की तामीर किसने की, यानी कि indiagate को किसने बनवाया, तो अंग्रेज़ों ने indiagate की तामीर की, अंग्रेज़ों ने बनवाया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। अब यहाँ से सवाल स्टार्ट होता है मुख्तसर सवालात यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न, जिसमें आप लोगों को 4-5 सेंटेंस में आंसर लिखना होता है। सबसे पहला सवाल है, इस नज़्म में शायर ने जो कुछ कहा है उसे 5 जुमले में लिखिए। जो indiagate नाम का ये नज़्म है, इस indiagate नाम के नज़्म में इसके लिखने वाले यानी कि शायर जो है वो जो कुछ भी कहे हैं उसके, उसको आप लोगों को 5 सेंटेंस में लिखना है। ठीक है, तो चलिए जवाब यहाँ से स्टार्ट है। शामिल निसाब नज़्म indiagate में शायर ने दिल्ली में वाक़ एक तल्ख तारीख़ी इमारत indiagate के बारे में बयान किया है और कहा है कि indiagate एक तरफ हमारे अज़मत रफ, रफ्ता की अलामत है, तो दूसरी तरफ यही इमारत हमारी कौमी व इमली गैरत को बेदार करने का एक ज़रिया भी है, क्योंकि हमें यह एहसास दिलाता है कि कौमी अज़मत हासिल करने के लिए हमें गैर कौम का दस्त नगर होना पड़ा। यह इमारत, यह इमारत जो है दरअसल हमें, हमें ये देखिए यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया है, हमें अंग्रेज़ों की ग़ुलामी की याद दिलाता है, जिसे हमारी ही खून पसीने की कमाई से ब्रिटिश हुक्मरानों ने तामीर कराई थी। चुनांचे यह indiagate पूरी कौम के लिए एक तारीख़ी इल्मिया है कि हम इसे अज़मत रफ्ता के नाम से पुकारते हैं। ठीक है, ये जो नज़्म है indiagate नाम का, इस नज़्म में जो है ना शायर जो है ये दिल्ली में जो इमारत स्थापित है indiagate, इस indiagate के बारे में बताया है कि indiagate को तो देखकर एक तरह से हमें खुशी होती है। ठीक है, हमें अपने आप पर गर्व होता है कि चलो इतना मतलब शानदार और इतना खूबसूरत इमारत जो है indiagate वो हम लोग का है। ठीक है, हम लोगों के हिंदुस्तान में है। लेकिन एक तरह से इस indiagate को देखकर हमें अपने जो है ना ग़ुलामी की याद आती है, क्योंकि ये जो indiagate है उसको अंग्रेज़ों ने बनाया था जब हम लोग हिंदुस्तान के लोग ग़ुलाम थे अंग्रेज़ों के। तो अंग्रेज अंग्रेज़ जो है वो हम लोगों से ग़ुलामी करवा कर, ठीक है, खून पसीने जो है ना हम लोग एक कर दिए थे, मतलब हिंदुस्तान के लोग जो है वो एक कर कर ये indiagate नाम का ये क्या बोला जाता है, इमारत बनाए हैं। ठीक है, तो इसीलिए एक तरह से ये ग़ुलामी की अलामत है, ग़ुलामी का ये याद दिलाता है indiagate। तो हमें इसे देखकर खुश और फ़ख्र करने वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि ये ग़ुलाम जब हिंदुस्तान गुलाम गुलाम था तब का ये निशानी है। ये हमें याद दिलाता है कि हम हम भी जो है कभी अंग्रेज़ के ग़ुलाम हुआ करते थे। ठीक है, दूसरा सवाल है नज़्म की मुख्तसर तारीफ़ कीजिए। यहाँ पर आप लोग को बताना है पोएम यानी कि कविता किसे कहते हैं। तो देखिए जवाब लंबा चौड़ा यहाँ पर दिया है। नज़्म लफ्ज़ का इस्तेमाल अमूमन शायरी के लिए होता है, लेकिन नज़्म उर्दू शायरी की एक सिन्फ़ भी है। गज़ल में किसी ख़ास मौजू पर मुसलसल ख़याल पेश करना मुमकिन नहीं था, इसलिए शायरी में मुसलसल ख़यालात की पेशकश के लिए नज़्म का रिवाज हुआ, नज़्म का रिवाज हुआ। अब इसमें किसी ख़ास मौजू पर मुसलसल ख़यालात पेश जाने लगे। फ़िक्री लिहाज से नज़्म के तमाम अशार आपस में मरबूत होते हैं, चुनांचा नज़्म के दरमियान से अगर कोई शेर निकाल दिया जाए तो फ़िक्र तसलसल नोट जाता है। नज़्म एक मौजू होता है, शायरी उसी मौजू के दायरे में इशार करता है। ठीक है, जो नज़्म होता है वो बिल्कुल शायरी का जिस तरह अंदाज़ होता है लिखने का वो वह उसी तरह लिखा जाता है। बस नज़्म में एक टॉपिक आप चूज़ कर लेते हैं कि इस टॉपिक पर क्या करना है, हमें नज़्म यानी कि कविता लिखना है। जैसे कि ये जो चैप्टर है indiagate, तो indiagate को एक टॉपिक बना लिया गया है और indiagate के बारे में लंबा चौड़ा नज़्म यानी कि कविता लिखा गया है। ठीक है, तीसरा सवाल देखिए, jagannathajad का मुख्तसर हालात पांच जुमलों में लिखिए। जवाब देखिए, यानी कि यहाँ पर आप लोगों को jagannathajad के बारे में, उनकी हालात और ज़िंदगी के बारे में पांच सेंटेंस में लिखना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ से जवाब स्टार्ट है। जदीद उर्दू नज़्म में शायरी की हैसियत से jagannathajad की हैसियत मुसल्लम है। शायर के साथ साथ वह एक संजीदा मुहक्किक भी थे। शायरी में भी वह गज़ल गोई और नज़्म निगारी दोनों में यकसा महारत रखते थे। उर्दू के मशहूर शायर तल्लुक चंद महरूम उनके वालिद थे, यानी शायरी उन्हें विरासत में मिली थी। उनकी पैदाइश पाकिस्तान के ईसा फेल और कस्बा में उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में हुई। उन्होंने अपने वालिद तल्लुक चंद महरूम से ही घर पर ही हा-, तालीम हासिल किया। ठीक है, महरूम एक स्कूल में उस्ताद थे। आज़ाद हिंद के बाद jagannathajad दिल्ली आ गए और दो हज़ार चार में दिल्ली में ही उनका इंतकाल हो गया। ठीक है, तो ये लंबा चौड़ा jagannathajad के बारे में दिया गया है। चलिए चार नंबर सवाल है, इसम ज़मीर की तारीफ़ कीजिए। देखिए ये उर्दू ग्रामर का टॉपिक है। ठीक है, उर्दू ग्रामर का, जिसको मैं आप लोगों को उर्दू ग्रामर ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है, यही उर्दू ग्रामर के नाम से वो प्लेलिस्ट से आप लोग जाकर आप लोग उर्दू ग्रामर को वहाँ से पढ़ सकते हैं। वहाँ पर मैं आप लोगों को इसम ज़मीर भी बताई हूँ कि इसम ज़मीर किसे कहते हैं। ठीक है, तो चलिए फिर भी हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं जवाब। इसम ज़मीर इसम मारफ़ा की किस्मों में से है। ठीक है, देखिए यहाँ पर मिस प्रिंट हो गया, किस्मों में से है। क़वायद के, क़वायद के ज़बान में ज़मीर उस इस्म को कहते हैं जो इस्म के बदले में आए, जैसे हम, मैं, तुम और वगैरह नामों के बारे में बार बार तकरार से बचने के लिए ज़मीर का इस्तेमाल किया जाता है। इस्तेमाल के लिहाज से ज़मीर की तीन सूरतें होती हैं, एक ज़मीर गायब जिसमें या जिसमें आता है वह और वह लोग, और दूसरा होता है ज़मीर हाजिर जिसमें तुम या फिर तुम लोग आते हैं, और एक होता है ज़मीर मुतकल्लिम जो कि जिसमें आते हैं हम लोग। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आप लोगों को अभी कुछ नहीं समझ में आया होगा, लेकिन शॉर्टकट में अगर मैं आप लोगों को बताऊँ तो इसमें ज़मीर जो है, ये इसमें ज़मीर इस प्रोनाउन होता है। आप लोग इंग्लिश ग्रामर में ज़रूर पढ़े होंगे प्रोनाउन, हिंदी में बोला जाता है सर्वनाम। तो प्रोनाउन किसे कहते हैं? जो नाउन के बदले में, नाम के बदले में इस्तेमाल हो। जैसे कि सीता के जगह सीता खेलती है, तो सीता खेलती है उसके जगह पर मैं ये भी लिख बोल सकती हूँ कि वह खेलती है। तो सीता की जगह पर मैं जो वह बोल रही हूँ तो वह क्या है? वह प्रोनाउन है, ठीक है, सर्वनाम है, और उर्दू में जो वह है वो इसमें ज़मीर है। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का जवाब। चलिए यहाँ से आप लोगों का तवील सवाल स्टार्ट होता है, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। सबसे पहला सवाल है, नज़्म के पहले बंद की तशरीह कीजिए। यहाँ पर आप लोगों को नज़्म का जो सबसे पहला मिसरा है, बंद है, उसका आप लोगों का तशरीह करना है। indiagate नाम का जो नज़्म है उसका तशरीह करना है, पहला बंद का। चलिए हाँ, तो यहाँ पर देखिए पहला बंद भी लिख दिया गया है कि indiagate की रिफ़त है निगाहों के पे मुहीत, indiagate व तारीख़ एक बाब जलील, indiagate व अग़यार की नुसरत का निशा, indiagate व अपनों की ग़ुलामी का दलील। इसका आप लोगों का खुलासा करना है कि ये जो मिसरा है, ये बंद है, इसमें क्या बताए हैं वो jagannathajad. ठीक है, तो देखिए जवाब यहाँ पर लिखा है कि पेश नज़र अशार jagannathajad के शामिल निसाब नज़्म indiagate से माखूज़ है और यह नज़्म का पहला बंद है। बंद के इन अशार में शायर ने indiagate की तारीख़ी हैसियत को बयान किया है। चुनांचे शायर कहते हैं कि दिल्ली में वाक़ indiagate एक ऐसी तारीख़ी इमारत है जिसे अंग्रेज़ों ने हिंदुस्तान के ब्रिटिश दौर हुकूमत में तामीर किया था। indiagate गोया दिल्ली का एक खूबसूरत दरवाज़ा है जो ब्रिटिश फ़न तामीर में बनाई गई है। indiagate हसी सॉरी हसीन होने के बावजूद बावजूद गैरों के एहसान की अलामत है और अपनों की ग़ुलामी का सबूत है जो हिंदुस्तान के दौर ग़ुलामी में बनाई गई थी। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं, इसका इसका तशरीह यहाँ पर कर दिया गया है। ठीक है, वही चीज़ बताई गई है कि indiagate जो है वो एक तरह से फ़ख्र करने वाली बात है, लेकिन ग़ुलामी की भी याद दिलाती है। जब अंग्रेज़ थे, अंग्रेज़ों अंग्रेज़ों का शासन चल रहा था हिंदुस्तान पर, हिंदुस्तान के लोग जब ग़ुलाम थे तो तब ये indiagate बनाई गई थी। ये सारी चीज़ें। तो देखिए दूसरा सवाल है यहाँ से कि ज़ेर निसाब नज़्म indiagate का ख़ुलासा पेश कीजिए। यानी कि आप आप लोगों के जो बुक में दिया गया है नज़्म कविता indiagate, उसका खुलासा करना है कि उस indiagate नाम के कविता में क्या क्या चीज़ें बताई गई हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ से जवाब स्टार्ट है, मैं पढ़ देती हूँ। निसाब में शामिल नज़्म indiagate फ़िक्र व नज़र के लिहाज से jagannathajad का एक तारीख़ी नज़्म है। इस नज़्म में शायर ने दिल्ली के एक तारीख़ी इमारत indiagate को मौजू बनाकर उसकी तारीख़ी हैसियत को वाज़ेह किया है और उसकी अज़मत रफ्ता का ज़िक्र करते हुए कहा है कि indiagate तारीख़ हिंद का एक रोशन बाब ज़रूर है, लेकिन उसके साथ गुलाबी ग़ुलामी की अलामत भी है, क्योंकि indiagate की तामीर अंग्रेज़ों ने अपने दौर हुकूमत में की थी। फिर भी indiagate में शायर को हिंदुस्तान की अज़मत नज़र आती है। इसके साथ शायर को उसमें ग़ुलामी की अलामत भी नज़र आती है, क्योंकि शायर ने इस नज़्म में उस शदीद अहबाब का एहसास का इजहार भी किया है कि अपनी तारीख़ी व तहज़ीबी अज़मत की शनाख्त के लिए दूसरी कौम के दस्तनगर हैं। ठीक है, तो ये लंबा चौड़ा indiagate नाम के नज़्म यानी कि कविता का ख़ुलासा किया गया है। ठीक है, तो ये आप लोग खुद से भी चाहेंगे तो छोटा कर कर लिख सकते हैं, नहीं तो उतना लंबा लिखना होता लिख लीजिएगा। ठीक है, देखिए तीसरा सवाल है, jagannathajad की नज़्म निगारी का जायज़ा लीजिए। jagannathajad जो है वो किस तरह नज़्म लिखते हैं, उनकी नज़्म निगारी का आ, क्या करना है, ओवरव्यू करना है। तो जवाब देखिए यहाँ से स्टार्ट है। जदीद उर्दू शायरी में jagannathajad की शख्सियत नहायत अहम है। बरसग़ीर हिंदू पाक में उनकी उनकी शायराना खिदमात नाकाबिल फ़रामोश है। देखिए यहाँ पर मिस प्रिंट हो गया है, खिदमात होगा, खिदमात नाकाबिल फ़रामोश है। वह एक फ़ितरी शायर हैं। यूँ तो उन्हें गज़ल भी लिख यूँ तो उन्होंने गज़ल भी लिखा है, लेकिन उनका एक मिनट उनका ख़ुसूसी मैदान नज़्म निगारी थी। उर्दू के मशहूर शायर तुलूक चंद महरूम jagannathajad के वालिद थे। गोया कि शायरी को उनकी विरासत में मिली थी। यही वजह है कि उन्होंने कौमी सतह पर उर्दू शायरी में एक मुनफ़रिद पहचान बनाई। वह नज़्म निगारी के अलावा गज़ल में भी यकसा महारत रखते थे। उसके अलावा एक मुहक़्क़िक़ की हैसियत से तहक़ीक़ के मैदान में मैदान में भी नुमायाँ खिदमात अंजाम दिए। यही वजह है कि एक नाक़िद और मुहक़्क़िक़ की हैसियत से और माहिरीन इक़बालियत की हैसियत से भी एक शनाख्त बनाई। जदीद नज़्म निगारी की रिवायतों को उन्होंने नए रंग व नए रंग एक मिनट नए रंग आहंग से रोशनास कराया। तरक्की पसंद तहरीक के एक अहम रुकन की हैसियत से भी उन्होंने उर्दू नज़्म की क्लासिकी रंग को भी फ़ीका नहीं पड़ने दिया। इससे पता चलता है कि वह तरक्की पसंद तहरीक की रिवायतों से भी मुतासर थे। चुनांचा उनकी बहुत सी नज़में ऐसी भी हैं जो इस तरह की ख़यालात पर मुश्तमिल है, जो उर्दू नज़मों की कीमती सरमाया है। इसके अलावा जदीद उर्दू नज़्म में भी उनका मुतअद्दिद नज़में हैं। ठीक है, तो ये लंबा चौड़ा जो है वो jagannathajad की उनकी नज़्म निगारी के बारे में बताया गया है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर चार नंबर सवाल है कि वाहिद से जमा बनाएं। अब ये भी उर्दू ग्रामर का ही टॉपिक है। वाहिद से यानी कि सिंगुलर से प्लूरल बनाना है। ये जितने भी लफ्ज़ दिया गया है इन सभी लफ्ज़ों का क्या करना है, एक वचन से बहुवचन बनाना है, वाहिद से जमा बनाना है। ठीक है, तो जवाब देख लीजिए यहाँ पर लिखा है। देखिए कि देखिए गैर है तो गैर का प्लूरल, गैर क्या है, सिंगुलर है, एक वचन है, इसका प्लूरल यानी कि बहुवचन है अग़यार। दलील एक वचन है, दलाइल बहुवचन। मकसद का मकासद, बाब का अबवाब, शख्स का अशखास। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का वाहिद से जमा, ये जितने भी लफ्ज़ है इसका जमा बना दिया गया है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर।
तो ये था आप लोगों का चैप्टर नंबर 18 का ऑल क्वेश्चन आंसर, जिसको आप लोग एक एक कर कर देख लिए और समझ भी गए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।